बच्चों के फ्यूचर की बात तो हमने कर ली अब अपने इस सेग्मेंट में हम बात करते हैं रिष्टों की रिष्टे बनाना है उनको निभाना भी है लेकिन आज कल बहुत मुश्किल ये सब होता जा रहा है एसे में रिष्टों से जुड़ी कोई भी परेशानी से पार पाने के लिए कौन से आसान उपाय होंगे चले पंड़ी जी से जानते हैं पंड़ी आज कल तो हम देख रहे हैं कि कितने रिष्टों में कड़वाहत आती जा रही है पति-पत्नी का रिष्टा तलाक के किसे इसने में हुआ है पहुत पढ़े लिखे लोग पिएच्डी किये हुए लोग बैज्ञानिक यहां तक की दार्शनिक सभी लोगों के ऊपर एक सोध किया गया कि उनका जीवन कैसा है उनका जीवन एकदम बिखरा हुआ है जीवन उन लोगों का सफल है जिन लोगों ने अपने रिष्टों को समाला है आप कम कमाते हैं,graduate है कम पैसे वाले हैं,पम आपका नाम है, कम आपकी सुहरत है लेकिन अगर आपने अपने रिष्टों को सजोया है समारा है उसे बचाया है और वो रिष्टे जिसे आपने नहीं बनाया है जिसे भगवान ने बनाया है मा की कोक से आप पैदा हुए है तो मा का और आप का रिष्टा भगवान का रिष्टा है पिता से आप उत्पन्न हुए हैं ये भगवान का बनाय हुआ रिस्ता है भाई बहन उसी कोक से पैदा हुए है ये भगवान का बनाय हुआ रिस्ता है अगनी और विश्नु के सामने आपने पत्नी के साथ पाड़ी ग्रहन किया है ये भगवान का बनाय हुआ रिस्ता है जो इ इन रिश्टों को बचा लिया है, जिन लोगों के इन रिष्टों में मिठास है सच मुच में जीवन जीना उन्हीं का साल थथ है रिष्टों को बचाने के लिए ज़रूरी नहीं है कि हर परिवार का सदस हमारे अनुरूप हो कहते हैं ना? अरणेकांड में मुखिया मुखसो चाहिए खान पान कहु एक पालह पोसा ही शकल अंग तुलसी सहित बिबेक मुखिया कैसा होना चाहिए घर का जैसे मुह होता है अगर किसी को सुगर हो गई तो मुह चीनी खाना बंद कर देता है जबकि मुंग से क्या मतलब है शुगर हो गई तो हो गई, मुँछी निखाए, अगर किसी को लीवर की प्राब्लम हो गई, तो फैची चीज खाना बंद कर देता है मुँँछ, मतलब हर अंग को देखते हुए, हर रोग को देखते हुए, तब मुँँछ आहार ग्रहन करता है कि किसको क्या चाहिए क्या नहीं चाहिए तो उसी तरह से चाहे राष्ट का मुख्या हो चाहे प्रधान मंत्री हो और चाहे चीफ मिनिस्टर हो चाहे देश का राजा हो उसको भी चाहिए कि हमारे देश की सबसे निचले अस्तर की प्रजा की समस्या क्या है और सबसे उचस्तर के लोगों की समस्या क्या है उन समस्याओं का समाधान क्या होना चाहिए उस पर उसे सम्यक कारे करना चाहिए मुखिया मुखसो चाहिए खान पान कहू एक पालह पोसा ही सकल अंग तुलसी सहित विबेग ये बहुत बड़ी बात है इसी तरह से जिसने रिष्टों को नहीं सम्हाला है उसका तो जीवन अधूरा है इत पत्थर के मकान बना लो लोहे की गाड़ी खरीद लो कागज के नोट इकठा कर लो सोने चांदी के सिक्के इकठा कर लो लेकिन जिन्दगी बेकार है अकेले में बैठ के रोगे कोई आसू पोचने वाला भी नहीं मिलेगा और यदि आपके रिष्टे समले हुए है तो एक बार अभाव भी आपके जिन्दगी में आपका कुछ नहीं बिगाड़ पाएगा और लोग आपको अगर हम हमेशा धोखा देते हैं तो किसी जरूरत मंद बच्चे को बतासा और लाल कपड दान करिए ताकि आप धोखा देने वालों को पहचान पाएं मंगलवार को हनुवान मंदिर में चमेली का तेल इत्र और सिंदूर दान करें इससे भी आप धोखे से बचेंगे बेवचा आपके मन में डर बना रहता है कि मेरे पती को कुछ हो जाएगा, मेरे बच्चे को कुछ हो जाएगा, मुझे कुछ हो जाएगा, जरासा गयस पेट में नहीं हुई कि हाट अटेक हो जाएगा हर समय डरते रहते हैं तो इसके लिए अस्वगंधा की जड नीले रंग के धागे में बाध करके उसे सनीवार को अपने गले में धारन कर लीजिए इससे केतू मजबूत होगा और डर समाप्त होगा डर नहीं लगेगा इस बात को ध्यान से सुन लीजिए पेट से जुड़ी बीमारियों से अगर परिसान रहते हैं तो घर की दक्षिन पूरो दिसा में साम के समय एक दिया जलाएं और अगर ससुराल से आपके रिष्टे अच्छे नहीं हैं तो ससुराल के आसपास ही लोगों के लिए पीने के पानी की बिवस्था कराएं पिता अगर हमेशा बिमार रहते हैं तो सनी वार को सनी से जुड़ी चीजों का दान करें यदि बैबाहिक जीवन अच्छा नहीं है तो किसी भी गुरु वार को केले का पेंड लगा कर उसकी सेवा करें लेकिन पती पत्नी दोनों ही उस समय के लिए केले का सेवन ना करें पडोसियों के कारण बहुत परिसानिया बढ़ रही हैं तो बेशन की मिठाई या पकोड़े बना कर मा बगला मुखी का भोग लगाएं यात्रा में हमेशा अगर परिसानि होती है या यात्रा किसी कारण से हमेशा अधूरी रह जाती है तो यात्रा सुरू करने से पहले भैरव मंदिर में एक नारियल चरहाएं और यात्रा सुरू करने के पहले घर से निकलते समय एक मंत्र बोलें मंगलम भगवान विश्णू मंगलम गरुद्धोया मंगलम पुंडरी काक्षा मंगलाय तनोहरी और जिस नाक से आपके सांस चल रही हो दाहिने या बायनाक से उसी तरफ का पैर घर की चौखट के बाहर निकाल करके यात्रा के लिए प्रस्थान करें निर्विग्न यात्रा होगी और सफलता के सांथ आप अपने घर वापस लवटेंगे चैमा बिन्दिवासनी